नेक्स्ट है जानकी कुंडम, जानकी कुंड। रामघट्टात् नाति दूरम एव जानकी कुंडम अस्ति। रामघाट के समीप ही जानकी कुंड है। तत्र नौकया अपि गन्तुं शक्यते। तत्र मतलब वहाँ नाव के द्वारा भी जा सकते हैं। अत्र मंदाकिन्या शांतम जलम अतीत स्मृति पूरितम इव स्थिरम भाति। यहाँ अत्र मतलब यहाँ मंदाकिनी का शांत जल और स्थिर जल पुरानी यादों से भरा हुआ सा प्रतीत होता है, ठीक है। वनवासे सीता अत्रैव स्नानं करोति स्म। वनवास के समय में जो सीता थी, सीता माता, वो यही स्नान करती थी। अतएव एतस्य नाम जानकी कुंडम इति प्रसिद्धम। इसीलिए यहाँ का नाम जानकी कुंड ऐसा प्रसिद्ध है। फिर है अनुसूयाश्रम। सघन वन मध्य अनुसूया आश्रम विद्यते। सघन वन मतलब घने जंगलों के बीच में अनुसुईया का आश्रम है। अनुसुईया आश्रम, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? अनुसुईया धन आश्रम, ठीक है। अत्र यहाँ पक्षिणाम मतलब पक्षियों की कलरवा, कलरवा मतलब होता है जो उनकी आवाज है वो या शोर, निर्झर निर्झर झरझर ध्वनि मतलब झरनों की झरझर ध्वनि और शीतल वायु चा मनांसी रंजयति और ठंडी हवा मन को प्रसन्न करती है। मंदाकिन्या उद्गम स्थलम एत देव। मंदाकिनी का उत्पत्ति स्थान यही है, ठीक है। अत्र विश-, ब्रह्मा विष्णु महेशात्री अनुसूया दया तपस्याम आकुर्वन। यहाँ ब्रह्मा विष्णु और महेश आदि ने अनुसूया इत्यादि, सॉरी, यहाँ ब्रह्मा विष्णु महेश और अनुसुईया इत्यादि ने तपस्या की थी। स्फटिक शिला। स्फटिक शिला जानकी कुंड समीपे एव विशाला शिला दर्शनीय वर्तते। जो गया होगा चित्रकूट उसे बिल्कुल पता होगा कि जो स्फटिक शिला है वह जानकी कुंड के समीप में ही है, ठीक है। जानकी कुंड के समीप ही विशाल शिला, शिला मतलब पत्थर, दर्शनीय है। अत्रैव जयंता काक रूपया सीता चरणे चंचु प्रहारम कृतवान आसीत इति प्रसिद्धम। यहाँ पे क्या है, इंद्र के पुत्र जयंत, जयंत कौन है? इंद्र के पुत्र। तो इंद्र के पुत्र जयंत ने कौवे, काक मतलब होता है कौवे, कौवे के रूप में सीता के चरणों में चंचु प्रहार मतलब चोंच से प्रहार किया था, ऐसा प्रसिद्ध है। यहाँ पे क्या है, ऐसा प्रसिद्ध है कि, कि जयंत ने सीता जी के चरणों में चंचु अपनी चोंच से प्रहार किया था। फिर नेक्स्ट है गुप्त गोदावरी। चित्रकूटतः पंचक्रोश दूरम नयनाभिरामं सौंदर्ययुक्तं गुप्त गोदावरी स्थलं वर्तते। चित्रकूट से पाँच कोस दूर, पाँच कोस दूर नेत्रों को आकर्षित करने वाला सौंदर्य से युक्त गुप्त गोदावरी स्थान है, ठीक है? गुप्त गोदावरी स्थान बहुत ही सुंदर जगह है। अत्र द्वे नैसर्गिक गुहे स्था, यहाँ पे दो नैसर्गिक मतलब प्राकृतिक गुफाएँ हैं। अत्र निरंतरम जलम प्रवहति, यहाँ निरंतर जल प्रवाहित होता रहता है। नेक्स्ट है हनुमान धारा, अत्र उच्च स्थलात् जलम पतति। हनुमान धारा में क्या है, यहाँ ऊँचे स्थान से जल गिरता है। यहाँ पे जाने के लिए हमें बहुत सारी सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है। अत्र जलप्रपाता सॉरी जलप्रपाता अत्र खलु द्रष्टव्या एव। यहाँ यह जलप्रपात निश्चित रूप से देखने लायक है। लंका दहनानंतरम रामाज्ञा हनुमान अत्र शीतलत्वं प्राप्तवान, अतः एतस्य नाम हनुमान धारा इति जनश्रुति। इसका संधि विच्छेद क्या होगा? लंका धन दहन धन अनंतरम, ठीक है, लंका या लंका दहन धन अनंतरम। रामाज्ञा लंका दहन के समय या, या पश्चात राम की आज्ञा से हनुमान ने यही शीतलता प्राप्त की थी, प्राप्तवान प्राप्त की थी, अतः इसका नाम हनुमान धारा प्रसिद्ध है, ऐसा लोगों का कहना। जनश्रुति मतलब होता है लोगों के द्वारा कही गई बातें। ग्रामोदय विश्वविद्यालय अत्र राष्ट्र सेवकेन नानाजी देशमुखेन ग्रामोद्धार भावनया नवीनः प्रकल्पः स्थापितः। अत्र मतलब होता है यहाँ राष्ट्र सेवक नानाजी देशमुख ने ग्रामों के उद्धार की भावना से नवीन मतलब नया प्रकल्प भवन स्थापित किया था। प्रकल्प मतलब होता है भवन। चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय, चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय सांप्रतम सह इस समय महात्मा गांधी ग्रामोदय विश्वविद्यालय इति नामना प्रसिद्ध। जो चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय है वह इस समय पे महात्मा गांधी ग्रामोदय विश्वविद्यालय नाम से प्रसिद्ध है। अतः प्राकृतिक चिकित्सा प्रकल्पः अपि वर्तते। यहाँ सॉरी अत्र अत्र मतलब यहाँ प्राकृतिक चिकित्सा भवन भी है। प्रकल्प मतलब भवन। कृषि अनुसंधान कार्येषु अत्र महती प्रगति दृश्यते। कृषि के अनुसंधान कार्यों में यहाँ बहुत उन्नति दिखाई देती है। प्रगति दृश्यते मतलब उन्नति दिखाई देती है।